क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कुछ ऐसे भी महंगे पेड़ हैं जिसके एक किलो लकड़ी की कीमत में आप गाड़ी तक रिच सकते हैं चलिए जानते हैं दुनिया की सबसे महंगी लकड़ीों से म्यूजिकल इस्ट्रूमेंट, नकाशी, जोयलरी और बरतन बनाये जाते हैं कई पेड़ तो ऐसे हैं जिनकी इंटरनेशनल मार्केट में बहुत जादा डिमांड रहती हैं क्योंकि इन्हें तयार होने में काफी टाइम लगता है इसलिए डिमांड के इसे आप से सप्लाई नहीं हो पाती और इनकी कीमत चड़ती जाती हैं कुछ वक्त पहले इनकी कीमत हजारों में थी लेकिन अब लाकों रुपिय हैं बात करें सबसे महेंगे पेड़ की तो वो अफरीकन ब्लेक बूड है अगर आपके पास इसकी एक किलो लकड़ी भी है तो आप लगपती बन सकते हैं क्योंकि इसकी एक किलो लकड़ी की कीमत 10 लाक रुपिय है यह लकड़ी मुख्य रूप से अफरीका के सुखे शेत्रों में पाई जाती है अमोमन इसका पेड़ एक क्विंटल के आसपास का होता है लेकिन इसे तयार होने में 50 सार लग जाते हैं दूसरा सबसे मेंगा पेड इबो नी है यह पेड अफरीका रेन फोरेष्ट के निजले इलाकों में पाये जाता है और तकरीबन 18 मीटर सक लंबा होता है म्यूजिकल इस्ट्रूमेन नकाशी बनाने में इसका खुब इस्तेमाल किया जाता है यह भी 8 लाक रुप्य में बिखता है दक्षिन भारत और श्री लंका के कुछ इलाकों में भी यह आपको मिल जाता है इसके अलावा लाल चंदन तीसरे नमबर पर है दक्षिन भारत में लाल चंदन बहुत होता है अरोमा और ओश्दिय गुणों से परपूर होने की वज़े से इसका इसका इस्तेमाल साबून, पावडर, टूथपेश्ट, ब्यूटी प्रोड़क्ट और कहीं तरह के महेंगे क्राप्ट वर्क में होता है यह भी आपको 20,000 रुप्य किलो तक सेल होता है चोथे नंबर पर पिंग का इवरी है जो की दक्षिन अफरीका में पैदा होता है और 15 मीटर तक लंबा होता है इसे गुलाबी हाथी दाथ भी कहा जाता है यह लकडी बहुत कठोर होती है इसलिए इसकी कीमत भी काफी जादा है एक किलो लकडी की कीमत 10,000 रुपिय तक जाती है लिष्ट में पांचवे नंबर पर ब्राजिलियन रोज वूड आता है जिससे फरनिचर और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट तयार किये जाते है इंटरनेशनल मार्केट में इसकी कीमत 8,000 रुपिय तक है इसे ब्राजिलियन शीशम भी कहा जाता है आपको हमारी जानकारी कैसे लिए कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं